आज, आज, आज को इंग्लिश में क्या कहते हैं ये आज इस छोटी सी वीडियो में हम जान लेते हैं। इसके अलावा जो कल होता है, आने वाला कल, और जो बीत चुका कल है उसको इंग्लिश में क्या कहते हैं ये भी हम इस वीडियो में समझ लेते हैं। टुडे, टुडे को आज कहते हैं और एट प्रेजेंट भी टुडे और आज इन दोनों का एक ही अर्थ होता है, यानी टुडे का अर्थ भी आज होता है और एट प्रेजेंट का अर्थ भी आज होता है और प्रेजेंटली का अर्थ भी आज ही होता है, यानी कि टुडे, एट प्रेजेंट या प्रेजेंटली तीनों का अर्थ आज होता है। टुमारो कल होता है, टुमारो का अर्थ, अर्थ होता है जो आने वाला कल होता है। डे आफ्टर टुमारो यानी कल के बाद जो दिन आता है जिसे हम परसों कहते हैं उसे हम डे आफ्टर टुमारो कहते हैं। यस्टरडे जो बीत चुका दिन होता है उसे हम यस्टरडे कहते हैं, यानी कि जो बीता हुआ कल है उसे हम यस्टरडे कहते हैं। डे बिफोर यस्टरडे यानी जो कल से पहले का दिन है यानी उसे भी हम परसों ही कहते हैं, तो उसे हम डे बिफोर यस्टरडे कहते हैं। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।